Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको answer key चैलेंज का step by step प्रोसेस बताऊंगा, साथ ही साथ ओएमआर चैलेंज का भी प्रोसेस बताऊंगा, answer key कैसे व्यू करनी है इसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो step by स्टेप देख लेते हैं कि किस प्रकार से answer key चैलेंज करना है। तो सबसे पहले हम एनटीए की website NEET dot N T A dot nic dot in पर विजिट करेंगे। View and challenge answer key OMR and recorded response पर क्लिक करेंगे। Application number, password, security pin डालकर साइन इन करेंगे। तो जैसे ही साइन इन करेंगे, यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, एक तो click to view challenge answer key का और एक ओएमआर चैलेंज का, दो ऑप्शन आते हैं। तो सबसे पहले हम answer key का ऑप्शन पर क्लिक करके देख लेते हैं। तो जैसे ही इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, हमारे पास में answer sheet आ जाती है, यानी कि answer key आ जाती है। पहले क्वेश्चन आपको दिखाई देंगे, question number one two three, ये क्वेश्चन आईडी दिखाई देगा। उसके बाद में एनटीए ने जो आंसर इनका करेक्ट माना है वो दिखाई देगा, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट आंसर करेक्ट माना है, second क्वेश्चन का second का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट माना है, थर्ड क्वेश्चन का फोर ऑप्शन करेक्ट माना है। तो इस प्रकार से जो आपका क्वेश्चन पेपर का कोड था वही answer key यहाँ आपके लॉगिन में अवेलेबल हुई है। अब इसमें जो आगे दिया गया है वो चैलेंज का ऑप्शन दिया गया है। इसमें पांच ऑप्शन दिए गए हैं टोटल, वन टू थ्री फोर और एक नन ऑफ these दिया गया है। तो अगर इसमें आपको ऐसा लगता है कि एनटीए ने इस क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है तो इसके सामने जो बॉक्स हैं इनमें आप इनको चैलेंज कर सकते हैं। जैसे मान लो क्वेश्चन वन का आंसर वन दिया है एनटीए ने, आपको लगता है कि इसका आंसर फोर होना चाहिए, ये मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं, तो आप फोर के बॉक्स पर टिक कर दें। आपको ऐसा लगता है कि इनमें से कोई भी सही नहीं होना चाहिए तो लास्ट वाले में नन ऑफ these पर क्लिक कर दे। तो इस प्रकार से आप चैलेंज कर सकते हैं और answer key चेक कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहां आपको बता दूं कि मान लो हमने यहां पर एक क्वेश्चन, जैसे 200 नंबर का जो क्वेश्चन है उसका एनटीए ने फोर माना है। एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं कि मैं इसको मान रहा हूं कि इसका वन आंसर होना चाहिए, ये एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं। तो मैंने यहाँ वन पर टिक कर दिया। अब इसमें अपलोड डॉक्यूमेंट्स में हमें एक फाइल अपलोड करनी है जिसमें हमने एनटीए को ये सॉल्यूशन बताना है कि इस कारण से इसका वन हो सकता है, यानी कि हम अपना आर्गुमेंट देंगे कि इस कारण से इसमें इसका आंसर वन हो सकता है। तो इसके लिए आपको एक वर्ड की फाइल में आप पूरा सॉल्यूशन टाइप कर लें, उसको पीडीएफ में कन्वर्ट कर लें और यहाँ पर इसको अपलोड कर दें। अपलोड करने के बाद में सबमिट योर क्लेम पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। ओके करने के बाद में हमने अगर एक क्वेश्चन को हमने चैलेंज किया है तो वन थाउजेंड पे करना होगा, दो को क्लेम किया है तो टू, और तीन को क्वेश्चन को चैलेंज किया है तो थ्री थाउजेंड, मतलब वन क्वेश्चन के वन थाउज़ेंड रुपीज़ पे करने होंगे। तो यहाँ पर save your claim and pay fee पर क्लिक करेंगे। यहाँ जितने क्वेश्चन को हमने चैलेंज किया है उसकी fees दिखाई दे देगी और हम यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करके उसका प्रिंट आउट ले लेंगे। जो हमने आंसर चैलेंज किया है उसका हम प्रिंट आउट ले लेंगे। तो ये तो हो गया answer key और answer key चैलेंज के बारे में, कौन से क्वेश्चन को हमने चैलेंज करना, जिसको आपको लग रहा है कि ये इसका आंसर गलत है उसको चैलेंज कर सकते हैं। इसके बाद में हम आगे देखते हैं ओएमआर को कैसे चैलेंज करना है। तो ओएमआर को चैलेंज करने के लिए यहाँ पर आपको जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके OMR Sheet दिखाई देगी। पहले तो आपने OMR Sheet में ये देख लें कि हमने कौन-कौन से जो राउंड है उस पर ब्लैक किया था वो पूरा चेक कर ले उसमें। उसके बाद में जो एनटीए ने आपके रिस्पॉन्स से हैं, जो आपने आंसर दिए हैं वो कैप्चर किए हैं, वो यहाँ दिखाई दिए गए हैं। यहाँ पहले क्वेश्चन दिया है, फिर उसके बाद आपने क्या आंसर दिया है ये यहाँ दिखाया है। तो आपको लगता है कि कोई आपने आंसर सही दिया है और एनटीए ने उसको कैप्चर नहीं किया है तो उसको आप चैलेंज कर सकते हैं, या फिर आपने कोई आंसर दूसरा दे दिया और एनटीए ने दूसरा कैप्चर कर लिया तो यहाँ पर आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। मान लो मैंने यहाँ पर, मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता देता हूँ कि 178 क्वेश्चन का मैंने आंसर दिया था, लेकिन वो थोड़ा सा गोला सही नहीं कटा, इसलिए एनटीए ने कैप्चर इसको नहीं किया है और मैंने इसको टू किया था, एनटीए ने इसका रिस्पॉन्स बिल्कुल भी कैप्चर नहीं किया है। तो इसके लिए मैं सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ, यानी कि ओएमआर की कॉपी यहाँ पर पीडीएफ में अपलोड करके एनटीए को ये बताऊंगा कि इसका मैंने ये आंसर दिया है, टू आंसर दिया है, आपने इसका कोई कैप्चर नहीं किया, तो आप इसका टू आंसर कैप्चर करें। तो इस प्रकार से आप इसको चैलेंज कर सकते हैं OMR Sheet को। अगर आपके ओएमआर में कोई प्रॉब्लम है, आपने सही भरा है, एनटीए ने इसका रिस्पॉन्स कैप्चर नहीं किया है, तो इसको आप क्लेम कर सकते हैं। आगे यहाँ save your claim and pay fee पर क्लिक करेंगे तो इसमें पर क्वेश्चन टू हंड्रेड रुपीज़ है। तो जितने भी आपने क्वेश्चन चैलेंज किए हैं वो यहाँ पर पेमेंट शो होगा और यहाँ fees पे कर सकते हैं, आप पेमेंट कर सकते हैं और उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। तो ये एक जानकारी थी कि किस प्रकार से आपने ओएमआर चैलेंज करना है, किस प्रकार से answer sheet चैलेंज करना है, वो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से मैंने समझा दी है। फिर भी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप बेशक मेरे इस वीडियो के कमेंट्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।